हाँ गुड इवनिंग गाइस। तो अभी एक छोटी सी जो क्वेरी थी तुम इसमें एक तो सिंगल स्टेम वाला जो आपने देखा हो ना प्रेमचंद सर की थ्योरी, तो एक तो सिंगल स्टेम वाला कि इसमें सीडलिंग पे सिंगल स्टेम वाली, और दूसरा जो न्यूट्रिशन पे बार बार सभी की क्वेरी है। तो देखो उसमें मैं कोई अपना एक्सपर्ट गिरी तो नहीं बताऊंगा, क्योंकि न्यूट्रिशन डिपेंड करता है आपका सबसे पहले सॉइल टेस्ट से। तो मैं अपना ही रिज़ल्ट बताऊंगा कि हम लास्ट सिक्स फाइव ईयर्स से जो न्यूट्रिशन हम दे रहे हैं उसी की मैं बात करूंगा। ट्रायल तो हमने सबका किया है, सबकी कंपनी के प्रोडक्ट यूज़ किए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहली चीज़ पहली चीज़ तो मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ, पहले हम न्यूट्रिशन की बात करते हैं, उसके बाद हम सिंगल स्टेम की बात करेंगे। तो न्यूट्रिशन में सबसे पहले क्या है, आपको पता है कि पोटाश तो आपने शायद सबने यूज़ कर लिया होगा, लो हाइट हाइट सबने यूज़ कर लिया होगा, क्योंकि लो हाइट में पोटाश की जो हम यूज़ करते हैं वो करते हैं आफ्टर ट्वेंटी ऑफ़ दिसंबर। अब आप बोलोगे ट्वेंटी ऑफ़ दिसंबर पोटाश कैसे चढ़ेगी भैया, प्लांट में सैप तो चढ़ता है फैब में। तो आपको बता देता हूँ, आफ्टर ट्वेंटी ऑफ़ दिसंबर क्या होता है कि बीस बाईस दिसंबर को सेम प्लांट आपका एक्टिवेट होना शुरू हो जाता है। मतलब जो आपने उसमें नीचे डाला है ना, थोड़ा एक्टिवेट होना, एक्टिवेशन स्टार्ट हो जाती है। और फुल एक्टिवेट कब होता है, आफ्टर ट्वेल्थ ऑफ बारह पंद्रह फेब फेब के बाद जो होता है वो पूरा सेब ऊपर अपटेक हो चुका होता है। ठीक है, अब आप बोलोगे उसका प्रूफ क्या होता है। प्रूफ में आपने क्या करना है, मैं आपको एक कुछ एक प्लांट ऐसे यहीं से दिखा रहा हूँ जनरली। आपको इस प्लांट की ग्राफ्ट आपको दिखाई दे रही होगी, तो मैं आपको ये बताता हूँ, ये वाली जो ग्राफ्टिंग है, ये वाली ग्राफ्ट जो आपको दिखाई दे रही होगी, आप इसकी ग्रोथ भी आप देख सकते हो। तो ये जो हमने ग्राफ्टिंग जो करी थी, ठीक है, ये हमने ग्राफ्टिंग करी थी लास्ट ईयर नौ जैन को की थी, नाइन्थ ऑफ जैन। तो अब मैं आपको एक चीज़ ये बता देता हूँ कि जब आपकी ये ग्राफ्टिंग नाइन्थ ऑफ जैन को ग्राफ्टिंग जो आपने करी है, अगर सेब सेब आपका फैब में ही चलता है, पौधा फैब से ही लेता है, तो भैया ग्राफ्टिंग तो फेल हो जानी चाहिए थी, क्योंकि जब क्योंकि ग्राफ्ट कब चलती है, जब आपका सेब पकड़ेगी ग्राफ्ट। अब सेब कब कब पक, उसने जब हमने जैन में करा तो सेब पकड़ दिया, मीन्स कि एक्टिवेशन है, इसलिए हमने ग्राफ्टिंग का टाइम भी हमने चेंज किया है। Twenty of January to in between twenty of Feb के बीच में हम ग्राफ्टिंग क्लोज करते हैं। तो हमने ग्राफ्टिंग का टाइम भी पकड़ दिया है और वो एग्जैक्ट टाइम है और अच्छी ग्रोथ सब कुछ परफेक्ट चल रहा है। लास्ट थ्री ईयर से हम ग्राफ्टिंग पे वो प्रैक्टिस कर रहे हैं कि हम आफ्टर ट्वेंटी ऑफ जैन हम स्टार्ट कर लेते हैं, क्योंकि उससे पहले हमारा प्रूनिंग वर्क रहता है। तो ये तो थी एक्टिवेशन की बात। तो उसी तरह मैं आपको कह रहा हूँ कि ये पोटाश आप क्या करते हो, ट्वेंटी ऑफ दिसंबर को आप ऐड बाद आप ऐड कर लो, आप जैन में कर सकते हो। एग्जैक्ट टाइम क्या है लोअर हाइट में, मैं यही प्रेफर करता हूँ कि आप पंद्रह बीस जैन के बीच बीच में आपने ऐड कर लेनी है पोटाश, खाली पोटाश, ठीक है। और फिर बात आती है सुपर सुपर की। तो सुपर भैया ऐसा है कि हमारी जो सॉइल है इसमें ऑलरेडी क्या है, जो भी आपकी एक प्लांट्स के लिए तत्व जो ज़रूरी होते हैं ना, वो ऑलरेडी इसमें ऐड है। तो सुपर इसीलिए प्रेफर करते हैं कि आपको तीन साल में एक बार जो है सुपर डालनी होती है, ठीक है, और वो वन के जी टू के जी प्लांट के एज के हिसाब से आप दिसंबर में ऐड करना। और अब मेन बात करते हैं, देखो पोटाश की बात हमने कर ली है, और आपने देखा होगा कि पोटाश में लोग कहते हैं कि चालीस दिन पहले बर्ड ब्रश से चालीस दिन पहले पोटाश पड़नी चाहिए। तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कभी भी कोई भी खाद एकदम से आप डालोगे वो ओवरटेक पिक नहीं होती है। और जब भी आप खाद डालो, फर्टिलाइज़र आप यूज़ कर रहे हो, तो याद रखना चालीस दिन का मतलब ये होता है कि चालीस दिन पहले आपकी वो इसमें क्या हो जानी चाहिए, मिक्स हो जानी चाहिए, मतलब जो सॉइल में वो पूरी तरह से वो ख़त्म हो जानी चाहिए, क्योंकि इसको चालीस दिन कहाँ लगते हैं, चालीस दिन उसको लगते हैं ऊपर आपके बर्ड्स तक पहुँचने में। ये बात आपने याद रखना है। और पोटाश की जो मात्रा होती है वो कभी भी पेटियों के हिसाब से खादें नहीं पड़ती है। आपने कई कैंप्स देखे होने, मैं अब नाम किसी के नहीं लूँगा क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, और दूसरा मैं जो बाहर से सीखा है कुछ, मैंने आपको पहले भी कहा है कि मैं अपने ही लोकल जो हमारे हिमाचल के जो ग्रोवर है उन्हीं से नहीं सीख रहा हूँ, मैं बाहर की थ्योरियाँ भी मैंने अडॉप्ट करी है। तो मैं आपको एक बता, बात बताता हूँ कि कोई भी फर्टिलाइज़र एकदम से पिक नहीं होती है, ठीक है। हर फर्टिलाइज़र आपको जो होता है वो क्या है, टाइमिंग लेती है, ठीक है। क्योंकि देखो अब मैं आपको अभी मैं पोटाशी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कलर के लिए बहुत ज़रूरी है और आपकी जो बीमा है उसके लिए बहुत ज़रूरी है, पोटाश आपकी ऐड होनी चाहिए, ठीक है। और पोटाश के आपने एक काम और करना है कि अब मेन चीज़ आती है तो पोटाश तो हो गया, ठीक है, पोटाश की बात छोड़ो, क्योंकि पोटाश देखो वो देखो जैसे आप कह रहे हो ना कि फ्रूट, अब जैसे मैंने देखा और आपने भी शायद उस हिसाब से डाल दिए होंगे कि मान लो एक प्लांट हमारे पास है और एक प्लांट से आप क्रॉप ले रहे हो, मान लो आपने लेनी है एक प्लांट से, जैसे मान लो ये प्लांट है, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे। अब मान लो ये प्लांट है, ये प्लांट है बड़ा, ये दे रहा है मेरे को मान लो पाँच पेटी, ठीक है, उससे प्लांट पर वाला प्लांट है थोड़ा छोटा, वो दे रहा है मेरे को दस पेटी। तो मेरे को ये बताओ क्या उस प्लांट की एज है वो है तीन साल का, ये है पाँच साल का। अब मेरे को ये बताओ पेटी जिसमें ज़्यादा आप क्या उसमें क्या चार किलो डालोगे, इसमें क्या दो किलो डालोगे आप? नहीं, हमेशा प्लांट के एज के हिसाब से पोटाश पड़ती है, जितना आप छोटा प्लांट उतना कम, जितना ज़्यादा उतना ज़्यादा। ये बात आपने याद रखना है। और पोटाश का टाइमिंग वही है। और दूसरा क्या होता है कि अब ये तो हो गया कि पोटाश आपकी एज के हिसाब से हमें डालनी है, और वो आपको जैसे जितना ज़्यादा प्लांट बड़ा होगा, ठीक है, उसमें आपको टू के जी डेढ़ के जी इस तरह नीचे को वन के जी तक आपने पोटाश यूज़ करनी है। जो भी आपकी फ्रूटिंग वाले वो है, आप उसी में पोटाश यूज़ करो, बाकी में जिसमें अभी नया हुआ है उसमें ज़रूरत नहीं है उसमें पोटाश की यूज़ करने की आपको। और फिर बात आती है नेक्स्ट सोर्स की। नेक्स्ट सोर्स होता है आपका, जिसको आप बोलते हो नाइट्रोजन। देखो नाइट्रोजन का एक सिंपल सा सोर्स मैं आपको बताता हूँ और सबसे बेस्ट सोर्स वही है। मैं सारी यारा की यूज़ कर चुका हूँ प्रोडक्ट, जेके कंपनी की यूज़ कर चुका हूँ, हर कंपनी के मैंने प्रोडक्ट यूज़ किया। पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यूरिया से अच्छा सोर्स अब आपके पास कोई भी नहीं है। और बहुत से आपके लोगों के जो कैल्शियम नाइट्रेट यूज़ करता हूँ, इसके मैं ड्रॉबैक भी आपको बताऊँगा अभी। पहले हम बात करते हैं यूरिया की। और यूरिया याद रखना है आपको, सब कहते हो ना कि भैया यूरिया डालता है वो तो अपटेक होता ही नहीं है, क्योंकि यूरिया तो पौधा लेता ही नहीं है। तो मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ कि ये सही है कि यूरिया आप डालोगे एकदम से अपटेक नहीं करता है, और ये भी कोई थ्योरी नहीं है कि वो अपटेक करता ही नहीं है। भैया हम भी, हम ही नहीं, आप में से भी लोग जो है बीस बीस पच्चीस साल से यूरिया यूज़ कर रहे हैं, क्या वो अपटेक करा ही नहीं तो आप डाल ही क्यों रहे हो भैया? और बात क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। मान लो आपको पेट दर्द है, ठीक है, आपको मेडिसिन एक गोली खानी है, आप खाते हो चार गोली। अब आप ये बताओ क्या वो असर करेगी? अपटेक करा उसने, अपटेक मीन्स यहाँ अपटेक का मतलब है कि रिजल्ट देगा, क्या वो असर करेगी? नहीं ना, साइड इफेक्ट ही करेगा ना। तो यूरिया का भी वही है, ज़्यादा डालोगे साइड इफेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि उसमें जो अमोनिकल होती है ना, उस गैस की वजह से ही यूरिया को जो होता है वो ये कहा जाता है कि ये सही नहीं है भाई, पौधा तेरा मार देगी। पर अगर आप उसका सही यूज़ करना सीख जाओगे, ठीक है, उसको अपटेक कराना सीख जाओगे, तो यूरिया से बड़ा नाइट्रोजन आपका किसी में नहीं है। और मैं आपको नाइट्रोजन यूज़ करने का तरीका आपको बताता हूँ। आप डालोगे, आपको दो तरह के उसके तरीके होते हैं। एक होता है क्योंकि देखो जब तक आप उसको अमोनिकल में चेंज नहीं करोगे, ठीक है, अमोनिकल में जब तक आप चेंज नहीं करोगे यूरिया नाइट्रोजन को, तब तक वो आपका अपटेक नहीं होगा। और उसको चेंज करने के दो तरीके हैं। एक है, सबसे पहले तो क्या करो आप उसको, या तो आप उसको सॉइल में दो डोज बना के डालो, ठीक है। अगर आपके पास टाइमिंग नहीं है, आपने एक डेढ़ के लिए दो के जी आपने एक ही बार में मिलाना है, तो मैं आपको बताता हूँ, नीचे पहले तो मॉइस्चर होना चाहिए, फर्स्ट थिंग। दूसरी थिंग, आपने क्या करना है, उसको पहले ही अमोनिकल में चेंज करके डालो, क्योंकि अगर आपने डेढ़ किलो ऐसे ही डाल दिया ना तो वो उसका क्या हो जाएगा, साइड इफेक्ट, कि वो अपटेक नहीं होगा। मैं आपको लिख के देता हूँ, वो अपटेक नहीं होगा। हम ये थ्योरी यूज़ कर चुके हैं, उसका रिजल्ट ज़ीरो ही मिलता है। आपने क्या करना है, अगर आपने आपके पास टाइमिंग नहीं है, इकट्ठा ही डालना है, तो अमोनिकल में चेंज करके डालो। उसके लिए क्या करना है, आपने एक बैग यूरिया फोर्टी के जी आपका जितना फिफ्टी के जी जो भी आपका आता है फोर्टी के जी, ठीक है, एक बैग आपका यूरिया हो गया, और चार बैग आपके पास काली मिट्टी सभी के पास होगी, ब्लैक सॉइल, काली मिट्टी के चार बैग आप उसमें यूज़ करो, चार से पाँच करते पर चार बैग हम यूज़ कर रहे हैं लास्ट थ्री ईयर्स से, ठीक है। ये प्रेम सर की थ्योरी है, ये वहीं से मैंने, मैं अब ये नहीं कह रहा मैं खुद बनाई है, मैंने वहीं से कॉपी पेस्ट मारा है, सीधी सी बात।
जब मैं वहाँ पर फर्स्ट टाइम विजिट करा था, मैंने वहीं से कॉपी पेस्ट मारा है, ठीक है। और आपने क्या करना है, ये हो गया, और उसको क्या करना है आपने, अगर तो पॉसिबल हुआ उसको मिला के वापस उसी बैग में आपने उसको पैक कर लेना है, बैग्स में, और उसको ऊपर से बंद कर लेना है। एक थ्योरी ये है। दूसरा क्या है, अगर ये पॉसिबल नहीं होता, टाइमिंग नहीं है, वो सारा ढेर मिला के आप उसको ऊपर से क्या करो, किसी भी उससे छाया में कहीं आपने ढकना है, वो या सीधी धूप में नहीं होनी चाहिए, किसी स्टोर वगैरह जो आपका स्टोर वगैरह है उसमें क्या करो, ऊपर से आप उसको ढक दो ताकि उसमें कोई हवा हुआ ना जाए, ठीक है। आपने इसको देखना कि आपके 20 या 25 दिन में आपका क्या हो जाएगा, उसमें वो लिक्विड फॉर्म में आपका दिख जाएगा, आपको लिक्विड फॉर्म में आपकी सॉइल दिख जाएगी। That means कि वो अमोनिकल में चेंज हो चुका है। उसके बाद आप उसको क्या करो, उसके बाद अपने यूज़ के हिसाब से जितना आपने याद रखना है, जितनी खाद आपने डेढ़ किलो डालनी है तो आपको पता है उसमें मैंने इतनी सॉइल डाली है, तो उसके हिसाब से आपने उस पूरी खाद को आपने उस हिसाब से अपने पौधे में आपने उसको यूज़ करना है। जो आपने डेढ़ किलो दो किलो के हिसाब से यूज़ करना है, तो आपको वो थोड़ी ज़्यादा आपको डालनी पड़ेगी क्योंकि आपने उसमें सॉइल आपने यूज़ करी है, ये भी ध्यान रखना है। तो उसके हिसाब से हमने उसको अपने हिसाब से डिवाइड कर लेना है। तो एक तो ये तरीका कि जल्दी आपने अगर अपटेक करवानी है। दूसरा तरीका है कि आप क्या करो, दो डोज बना के डालना है यूरिया के, क्योंकि मैं खुद कहता हूँ कि कई बार क्या होता है टाइमिंग नहीं होती है, हमारे पास भी टाइमिंग नहीं है कि हम उसको सॉइल में हर बार मिटा मिलाओ फिर इसको मोनिकल में चेंज करो। दूसरा तरीका क्या है, एक सिंपल तरीका ये है कि आप उसके दो डोज बनाओ। देखो एक पौधा जो होता है ना वो 300 ग्राम उसको नाइट्रोजन चाहिए होती है पूरे साल में, ठीक है। अब वो आप पे डिपेंड है कि आपने सॉइल आफ्टर हार्वेस्ट आपने कितनी डाली है, कितनी यूज़ करी है। तो इसलिए मैं कहता हूँ थोड़ी थोड़ी नाइट्रोजन आप देते रहो, पौधा तभी अपटेक करता है। जैसे वही बात आ गई, एक गोली आप पेशेंट को दोगे तो वो जल्दी असर करेगी, अपटेक करेगी, दो गोली दोगे तो वो साइड इफेक्ट करेगी। वही हिसाब है, अगर आप अगर आप अभी क्या करते हैं, आप इसमें क्या बोलते हैं, आफ्टर ट्वेंटी ऑफ फेब जब आपका एकदम से पूरा वो क्या हो जाएगा, इसमें आपका सेब एकदम से ये क्या हो जाएगा, अपटेक हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, आफ्टर ट्वेंटी ऑफ फेब फर्स्ट डोज आपने अभी यूज़ करना है, याद रखना है। आफ्टर ट्वेंटी ऑफ फेब आपने 700 ग्राम जो है पर प्लांट आपने यूज़ करना है, जिसमें आप केजी आप डाल रहे हो, ठीक है, केजी आप डाल रहे हो या डेढ़ के जी डाल रहे हो, वहाँ आपने 700 ग्राम डालना है और बाकी में आपने उसी सबसे 500-700 ग्राम के रेशियो से आपने उसको यूज़ करना है। उससे क्या हो जाएगा, थोड़ा डालोगे और नीचे याद रखना है मॉइस्चर होना चाहिए, बिना मॉइस्चर के मत डालना। और कुछ लोग क्या करते हैं कि ऊपर से बारिश होती है, ठीक है, और क्या करते हैं उसको यूज़ कर लेते हैं, वो क्या होता है धुल जाती है, साथ में बारिश के साथ कभी मत डालना है, वो गलत थ्योरी है, वो धुल जाती है। ना यूरिया एक ऐसी फॉर्म है कि वो लीच हो जाती है, याद रखना वो लीच होती है, दूसरी खादें लीच नहीं होती है, यूरिया लीच होती है, ठीक है। एक तरीका तो ये है, उसको नीचे गिल्ली होनी चाहिए मिट्टी, मतलब मॉइस्चर होना चाहिए, ऊपर से आप उसको फैला के आप डाल दो, ठीक है। एक तरीका हुआ है, और जल्दी वो क्या हो जाएगी, अपटेक हो जाएगी। और सेकंड डोज यूरिया का कब डालना है, सेकंड डोज की ज़रूरत कब पड़ती है, जब आपका दाना, दाना मीन्स कि जब आपकी फूल आपके गिर जाएंगे, उस टाइम आपने 500 ग्राम का डोज आपने उस टाइम आपने यूज़ करना है यूरिया का। उस टाइम बहुत ज़रूरी होती है, उस टाइम जल्दी से आपका टक अपटेक भी हो जाएगा, याद रखना है। फूल गिरने के बाद आपने 500 ग्राम 700 ग्राम अभी यूरिया आपने यूज़ करना है। और कुछ एक लोग होने जो आप में से भी होंगे, क्योंकि मैं भी उसमें से था पहले, आज से चार से पाँच साल पहले हम कैल्शियम नाइट्रेट यूज़ करते थे, आप भी कैल्शियम नाइट्रेट लाते होंगे।
तो भैया अगर आपने कैल्शियम नाइट्रेट यूज़ करनी है तो मैं आपको बोलता हूँ कि एक पौधे के लिए कैल्शियम नाइट्रेट आप अगर 700 500 एक किलो डाल रहे हो तो वो आपका वेस्टेज है, क्योंकि एक पौधे के लिए कम से कम दो से ढाई के जी कैल्शियम नाइट्रेट आपको पर प्लांट डालनी पड़ेगी। और पंद्रह सौ, सॉरी, पंद्रह के जी या पच्चीस के जी की आपकी पैकिंग आती है, पंद्रह सौ कुछ का, बारह सौ कुछ का वो वो आएगा। तो एक उसमें पाँच प्लांट होने ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ढाई के जी दो के जी आपका चाहिए होता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो नाइट्रोजन होता है भैया वो पंद्रह परसेंट या दस या पंद्रह परसेंट होता है सिर्फ नाइट्रोजन, ये बात आपने याद रखना है। क्योंकि कैल्शियम आप जो होता है वो फॉइलर स्प्रे में भी आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है, याद रखना। तो कैल्शियम की इतनी आपको उसको नाइट्रेट डालने की ज़रूरत नहीं है। और फिर बात आती है एन पी के, तो बारह बत्तीस सोलह मैं आपको सीधे सी बात बोलता हूँ, बारह बत्तीस सोलह पंद्रह पंद्रह या उन्नीस उन्नीस जो भी आप डाल रहे हो नाइट ये वाली खादें, तो ये खादें वैसे इसके लिए नहीं है, मैं ये आपको बता दिए सिंगल फॉर्म वही है। और वो खादें आपने क्या करना है, अगर आपको कहीं आपको वेजिटेटिव ग्रोथ चाहिए, मतलब छोटे प्लांट से उसको जल्दी आपने ग्रोथ देनी है, वहाँ पे आप बारह बत्तीस सोलह वगैरह आप एन पी के आप यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे आपने यूज़ करना है एन पी के। तो ये तो हुआ फर्टिलाइज़र के बारे में क्लियर हो गया, ठीक है। हम तो यही प्रैक्टिस कर रहे हैं। और मैं एक बात बोलता हूँ कि फर्टिलाइज़र इसलिए मत डालना, ये सोच के मत डालना कि हम इस बार के लिए फर्टिगेशन कर रहे हैं, नहीं, आप ये फर्टिगेशन कब कर रहे हो, अपकमिंग ईयर्स के लिए, नेक्स्ट क्रॉप के लिए, क्योंकि आफ्टर हार्वेस्ट जिसने फर्टिगेशन यूज़ करी है अभी आपकी वही फर्टिगेशन काम आनी है इस बार, याद रखना। ये आपका नेक्स्ट उसके लिए तैयारी हो रही है, नेक्स्ट के लिए उस पर्पज़ से आप इसको यूज़ करना है, क्योंकि अगर आप यूज़ नहीं करोगे फिर नेक्स्ट में आपको फिर प्रॉब्लम होगी। और याद रखना सेब फर्टिगेशन से नहीं लगते हैं, ये आप सभी को पता होगा, फर्टिलाइज़र से कभी सेब नहीं लगते हैं। सेब लगते हैं आपके प्रॉपर टेक्निक से भी नहीं लगेंगे, आपके प्रॉपर पॉलिनेशन से लगते हैं, और सेब किसी चीज़ से नहीं लगते हैं, ठीक है। ये चीज़ क्या करती है, आपकी जो टेक्निक है, प्रूनिंग टेक्निक है, या आपकी जो फर्टिगेशन है, ये न्यूट्रिशन हो गया, ठीक है, आपकी जो फ्रूट क्वालिटी हो गया, फ्रूट क्रॉप को आपको ज़्यादा बढ़ाना है, एक की जगह आपने पाँच दाने लेने हैं, तो वो चीज़ें होती है आपकी टेक्निक जो आप एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, और जो आप फर्टिगेशन कर रहे हो। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं भूल गया हूँ बतानी, और माइक्रो न्यूट्रिएंट बहुत ज़रूरी है, उसको आपने सॉइल में यूज़ करना। आप ऊपर स्प्रे तो करते हो, लेकिन आपकी जो सॉइल में जो आपकी जाएगी माइक्रो न्यूट्रिएंट, वो नीचे से जो अपटेक होनी है वो आपके अंदरूनी, ठीक है, सैप के साथ जानी है, और उसका रिजल्ट जो होता है उससे आपका फिफ्टी परसेंट ज़्यादा रहेगा। एक बात याद रखना है आपने, क्यों? क्योंकि जो आप ऊपर माइक्रो न्यूट्रिएंट यूज़ करते हो, ठीक है, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट कहाँ लगते हैं, वो लगते हैं आपके डायरेक्ट फल में आप कर रहे हो, फ्रूट में कर रहे हो, तो वहाँ पे क्वालिटी में आपका जल्दी से वो असर करेगा। लेकिन जो सॉइल में आप करोगे वो पूरे प्लांट्स के लिए आपको क्या करेगा, असरदारक होगा। और बहुत ज़रूरी है माइक्रो न्यूट्रिएंट। और याद रखना एक साल में 300 ग्राम आपका माइक्रो न्यूट्रिएंट एक प्लांट को होना चाहिए। और आपने उसमें दो, आपने आफ्टर हार्वेस्ट जब आप फर्टिगेशन करते हो, डेढ़ सौ ग्राम उस टाइम यूज़ करो, और डेढ़ सौ ग्राम कब करना है? डेढ़ सौ ग्राम आपने जब अभी नाइट्रोजन का आप डोज डालोगे तो आप डेढ़ सौ ग्राम आप मार्च में आप कर सकते हो, क्योंकि माइक्रो न्यूट्रिएंट तो कोई ऐसा है नहीं कि वो अपटेक नहीं होगा, वो जल्दी से अपटेक भी हो जाएगा। और मार्च में आप, मैं आपको ये कहता हूँ, माइक्रो न्यूट्रिएंट आपने जब आपका ग्रीन टिप होता है ना, आपका स्प्राउट हो जाता है, उस टाइम आप माइक्रो न्यूट्रिएंट यूज़ करिए स्प्राउटिंग पे। जब आपका ग्रीन टिप आएगा माइक्रो न्यूट्रिएंट उस टाइम आप यूज़ करिए और उसके रिजल्ट देखना आपने बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं। और कोई भी कंपनी का माइक्रो न्यूट्रिएंट लेना, लेकिन उसमें आपकी हर चीज़ होनी चाहिए, जिसमें आपके कैल्शियम, मैग्नीशियम, बोरोन, जिंक, ये सारी चीज़ें होगी, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट आपने लेना है। आपका ऑर्गेनिक फॉर्म में भी आता है, बस थोड़ा ज़्यादा वो ज़्यादा पड़ेगा। बाकी आपका दूसरा ऑर्गेनिक आपका शायद जेके या कोई कंपनी का आता है, और या कोई दूसरी, मैं भूल गया हूँ नाम। बाकी स्टैन कंपनी का लेना बहुत अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, टेन के जी फिफ्टीन के जी की पैकिंग में आता है, बहुत ही अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, उसको आपने यूज़ करना है। वो माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या होता है, उसकी जो न्यूट्रिशन की कमी आपकी रह जाएगी, वो कमी भी आपकी पूरी हो जाएगी उससे, ठीक है। और आपका फ्रूट जो है वो हेल्दी क्वालिटी फ्रूट तभी बनता है जब आप इन प्रैक्टिस को आप करोगे। और माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या है, थोड़ा महंगा है, कॉस्टली है, बारह एक सौ रुपये का होगा, पर कम पड़ेगा। डेढ़ सौ ग्राम कितना होता है, डेढ़ सौ ग्राम पड़ेगा सारा, डेढ़ सौ ग्राम पहले, डेढ़ सौ ग्राम अभी। तो ये तो था न्यूट्रिशन प्रोग्राम। और इसके अलावा तो भैया एक ही न्यूट्रिशन है, वो है गोबर। जितना गोबर डालोगे उतना अच्छा है। और नीचे आपने खुदाई खुदाई आपने भूल जाना है। बस अब हम, हम भी अब मल्चिंग का मल्चिंग का काम शुरू करेंगे। आफ्टर ट्वेंटी ऑफ फेब एक ही काम होता है, मल्चिंग करना, ठीक है। ये घास पट के वापस इसमें डालना, ताकि ये आपके अब नाइट्रोजन आप डालोगे उसको भी ना खा जाए। और पोटाश आपने यूज़ करिए इसको ना, क्योंकि पोटाश से इसका कोई लिंक है नहीं, नाइट्रोजन ही घास खाता है, उसको भी हमने इसमें निकाल के डाल देना है ताकि वो वापस इसी में जाए, उसमें कोई दिक्कत नहीं आए। और दूसरा क्या है, बाकी मैं ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं आपको नेक्स्ट क्लिप जो है वो डालूंगा सिंगल लीडर सिस्टम पे। Thank you.